कृष्णमोहन पांडे जी, बाकी जवाब आप दीजिए। वो कह रहे हैं कि क्या आतंकवादी लिंक्स प्रमाणित हो गए थे, इसका जवाब आप दीजिए। वो भाजपा का मसला है, भाजपा की सरकार है। कृष्णमोहन पांडे
देखिए, बार बार ये मसला आता है अमिताभ भाई कि क्या वो साबित हो गया था, क्या वो हाँ साबित
जी,
सरकारी स्कूल जो व्यवस्था है, इतनी दुर्व्यवस्था है सरकारी स्कूल में, उसकी व्यवस्था का सर्वे कब
है। हमारी देश की जांच एजेंसी जो है वो तय कर चुकी है, वो रोज जांच
अभी रुकिए, फजील
कराएंगे?
कर रही है,
अहमद, अभी रुकिए, अभी रुकिए जी जी बोलो भैया कृष्णमोहन जी बोलो
जो सरकारी
वो रोज तय कर रही है जांच एजेंसियां।
जी
और ये जांच एजेंसी जो है वो हमारे और आपके किसी के बहकावे में नहीं आती, कहने पे नहीं आती है।
जी
वो देश की सुरक्षा के लिए 24 घंटे लगी है। इस देश में एक भी कोई घटना होती है तो उसके लिए अपने जान न्यौछावर करने को तैयार रहते हैं। और उनको पता है कि कौन व्यक्ति, किसकी टेरर फंडिंग हो रही है, किसकी फंडिंग कहां से आ रही है, वो तय है, उसके लिए निश्चिंत रही है। और इसका जवाब वो न्यायालय में देते भी हैं। हमें और आपको जवाब देने की उनको आवश्यकता नहीं है। एजेंसीज का काम है अपना काम करना और वो न्यायालय को देंगे।
जी
और ये लोग तय, आपको बता अमिताभ भाई, ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपनी दुकान चलाने के लिए किसी भी प्रोसीडिंग पर यह प्रश्न चिन्ह उठा देते हैं।
ठीक जी ठीक,
परंतु ये देश कानून से चलेगा, ये
सरकारी एजेंसी है, हमारे अधीन नहीं है, हमारे अधीन है।
हाँ कानून से चलेगा, ठीक
देश संविधान से
अरे पैसा साबित
बात, कानून से
चलेगा।
तो करो मेरे भाई,
इस देश में कुछ लोग विशेष और कुछ लोग विशेष
चलेगा, ठीक है। पांडे जी रुकिए
खाली किसी इल्जाम
नहीं रह सकते।
रुकिए, पांडे जी एक मिनट एक मिनट।
लगाने से कोई मुलव्विस नहीं हो जाता।
कमर अली साहब, क्या उत्तर प्रदेश में सरकार के मदरसा बोर्ड के संज्ञान में ये है कि जो बॉर्डर का इलाका
हाँ,
जी
है संवेदनशील, वहां पर मदरसों की संख्या में अपेक्षाकृत सामान्य इलाकों की तुलना में बहुत तेजी से बढ़ोतरी हुई है?
जी जी
और अगर हाँ तो इसके पीछे क्या?
अरे ये कहीं नहीं हुआ, गलत है, ये गलत है, आपके पास ये जानकारी गलत है, आपके पास ये जानकारी गलत है, तो गलत जानकारी पेश कर रहे हैं ना जनाब आप।
अरे रुक जाओ भाई, अरे भाई अभी रुकिए, इनकी आवाज रुकिए, अरे रुक जाओ भाई, अब इतना भी ज्ञानी मत बनो महाराज, थोड़ा तो रुको, गजबे की हो।
जी जी।
ठीक है कमर अली
अमिताभ जी देखिए, मैं जब बात आपसे करूंगा तो
जी जी
लिखा पढ़ी के हिसाब से बात करूंगा, मेरी बात को पूरी हो जाने दीजिएगा बराए मेहरबानी।
ठीक है ठीक है
देखिए, जब हमारी सरकार बनी तो 16,513 लोगों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया मदरसे में, 16,513, और 558 लोगों ने हमारी सरकार से अनुदान लिया, जो बेसिक शिक्षा की तर्ज पर चलने, बता देना बहुत ज़रूरी है।
जी
एक मुद्दा भी आपने और उठाया था कि आपके संज्ञान में कुछ बाकी है, कुछ सैलरी बाकी है, तो मैं आपको बता दूं, मिनी आईटीआई थे, जो मिनी आईटीआई चालू करे, केंद्रांश और राज्यांश के पैसे से वो चलते हैं।
जी हाँ।
एक भी रुपया उत्तर प्रदेश की सरकार, हमारी योगी सरकार, एक भी रुपया उनके नहीं रोकती है। वो राज्यांश हर महीने की 5 तारीख के अंदर पहुंच जाती है, जैसे कि बेसिक शिक्षा की तर्ज पे 558 रुपया पहुंचता है।
अरे कमर अली फिर यार देखो गोल गोल नहीं घुमाओ, एक मिनट एक मिनट रुकना, यहां रुकना होगा, यहां रुकना होगा, एक एक अभी रुक जा भाई, अभी रुकिए, इनकी आवाज नहीं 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 ऐसे नहीं, मैं कहीं कि मुझे इससे मतलब नहीं, राज्यांश और केंद्रांश पूरा पैसा मिलना चाहिए, ये क्या बात है?
रहा मिनी आईटीआई का जो मसला है, मिनी आईटीआई का, एक मिनट मेरी बात तो सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुन लीजिए, मैं पूरी कर दूं उस बात को, मैं उसकी बात को, मेरी
ये इनको बताइएगा फजील अहमद को, मुझे नहीं।
देखिए मेरी बात सुनिए, वो पैसा नहीं, वो बात पूरी हो जाने दीजिए, मसला टीचरों का है, बात पूरी हो जाने दीजिए।
जी जी
वो देखिए जो केंद्रांश है वो भी इसी महीने में उनके खातों में पहुंच जाएगा। मैं आपसे चैनल पे आपसे वादा करता हूं। देखिए कहीं कोई प्रॉब्लम होती मेरी सरकार को वो हल करती।
ठीक ठीक कमर अली, ठीक है, ठीक ठीक ठीक
वो पैसा शिक्षा मंत्रालय में ट्रांसफर हो गया था, वो अल्पसंख्यक मंत्रालय में अब ट्रांसफर हो गया, उन केंद्रांश भी उनको मिल जाएगा।
ठीक
देखिए हमारी सरकार पर कोई इल्जाम अगर लगाएगा तो ये बर्दाश्त वाली करने वाली बात नहीं है।
ठीक है यार, रुक जाओ एक सेकंड रुक जाओ। अब आगे बात, आगे आगे,
और सरकार मुसलमानों की हितैषी थी, है और रहेगी, एक बात समझिए।
अरे रुक जा भाई, अरे भाई
उलमा इकराम की, मौलानाओं की मेरी सरकार इज्जत करती है।
ठीक है। मुझे लग रहा है कि भाई संजय सिंह जी
जो बहका रहे हैं, अभी मुस्लिम स्कॉलर बैठे हैं, मुस्लिम स्कॉलर क्या होता है?
ठीक है, ठीक है,
नहीं, मुस्लिम स्कॉलर क्या होता है? एक मिनट अमिताभ जी, मुस्लिम स्कॉलर नहीं होता है, इस्लामिक
अभी अभी नहीं अभी कमर अली साहब के बात आवाज रोकिए, ठीक है
क्या होता है?
स्कॉलर होता है।
ठीक है, आगे आगे।
मुस्लिम स्कॉलर कुछ नहीं होता।
मुझे लग रहा है कमर अली चेयरमैन ही बनेंगे सीधे मदरसा बोर्ड के।
बस बस पक्का है, इनकी सरकार पक्की है।
सब बात मत करिए ना, नहीं नहीं, हाँ ये सब बात, अरे रुकिए भाई रुकिए, मेरा इस बात से कोई, सबकी आवाज अभी रोकिए, मेरा इस बात से राई रत्ती लेना नहीं, सरकार किसकी है, मुझे तो टिकट लेनी नहीं ना, मेरी इस बात से सेहत में फर्क पड़ता है, राज्यांश है केंद्रांश है, गरीब की तनख्वाह पूरी जानी चाहिए, वो किसी का अंश हो।
आज योगी जी सुन लेंगे इनकी तकरीर तो पक्का इनको चेयरमैन बना।
30 दिन आदमी ने काम किया उसको पैसा मिलना चाहिए, राज्यांश है केंद्रांश है, फला मंत्रालय में चला गया, ये क्या मतलब है? ये सब नहीं चलेगा। और हमको ज्ञान मत दीजिए, मेरी दखल के बाद जब नंदगोपाल मंत्री थे नंदी, तो पैसा मिला था, अब हमको समझा रहे। आपको कितना समय हुआ होगा मदरसा बोर्ड समझते हुए, ये हमको नहीं समझाइए ना, मूल बात को समझिए। विपन्न अध्यापकों का पैसा मिलना चाहिए, राज्यांश केंद्रांश अंतरराष्ट्रीय अंश, इससे मतलब नहीं, ये कोई तर्क नहीं होता। ये सरकारी भाषा बंद करिए बिल्कुल, ये सचिवालय मंत्रालय में बोलिए, मेरे साथ नहीं। वो भी हमारे बच्चे हैं, जब सब मिल गया तो हमको मैसेज किस लिए कर रहे हैं वो लोग रोते हुए? ये ठीक नहीं। इसको दिखवाइए, बहस में मत पड़िए, इसको दिखवाइए। मदरसा बोर्ड के मेंबर होने के नाते इतना कहिए कि हाँ अमिताभ जी हम दिखवाएंगे, उसको गोल गोल भाषण मत दीजिए। डॉक्टर संजय सिंह, भारत में आगे बात बाबू आ गई, कमर अली आ गई, जितनी बात आपसे कहनी थी मैंने कह दी, बस उसको दिखवाइए, वही ठीक है। आप दिखवा लेंगे तो ठीक है, नहीं तो मैं मंत्री को बोलूं। आप दिखवा लेंगे बड़ी मेहरबानी, नहीं दिखवा लेंगे मैं मंत्री को बोलूं ना कहीं चीफ सेक्रेटरी को बोलूं, कहीं मुख्यमंत्री जी को बोल दूं, ठीक है, मुझे कोई समस्या थोड़ी ना।
इसलिए मुझे नहीं समझाओ गोल गोल बातें भाई। डॉक्टर संजय सिंह, बहस बार बार वहीं आके अटकती है कि क्या दोष सिद्ध हो गया। मैं कहता हूं, मैंने आंख से जो अपराध देखा, मैं उसके लिए भी सुप्रीम कोर्ट तक इंतजार करूं 35, 40, 50 साल? क्योंकि अगर अपराधी थोड़ा मालदार है तो 40-50 साल काटना उसके लिए भारत में कोई बड़ी बड़ी बात नहीं। जिला अदालत, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक। अच्छा वकील करो, तारीख पे तारीख लेते रहो, मौज लो। क्या है फिर किसको कहें अपराधी? हमारे माँ का कोई कत्ल कर जाए, हमारे बाप का कोई कत्ल कर जाए, हम देखें, फिर भी फजील अहमद साहब कहेंगे क्या Amitabh ji no no I will not allow, आप इसको दोषी नहीं कह सकते, क्योंकि सुप्रीम को अभी राष्ट्रपति के यहां भी अपील है लंबित। लो, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक, खाक हो जाएंगे हम तुझको खबर होने तक। क्या इसका उत्तर हो सकता है संजय सिंह जी? क्या विकल्प हो सकता है
जी, जिन लोगों ने राष्ट्रद्रोह किया है, संसद पर हमला किया है, आर्मी पर हमला किया है, उनके ऊपर दोषारोप सिद्ध होने के बाद में भी अभी महाराष्ट्र में वो याकूब मेमन की कब्र पर संगमरमर लग रहा है और हाई मास्ट के लाइट्स लग रहे हैं।
जी?
उनके जनाजे में लाखों मुसलमानों की भीड़ उमड़ी है। बुरहान वानी को मास्टर जी का बच्चा कहकर उदात्तीकरण करने वाले यही जिहादी मानसिकता है। हमें लगता है कि जुडिशियल इन्फॉर्म्स की जितनी जरूरत है, और आपको गारंटी देता हूं, दिसंबर महीने में राज्यसभा में जब सरकार को मेजॉरिटी मिलेगी, उसके बाद में यार ये
मदरसे पे सवाल हो रहा है, मदरसे का जवाब दीजिए। आप मदरसे के बारे में जवाब दीजिए, फिर हम आपसे साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकरे के बारे में पूछेंगे, फिर हम आपसे
इस्लामाबाद पे झंडा फहरा
आदमी
आप
देंगे,
सचमुच में आतंकवादी है।
यहाँ पर जवाब दीजिए। आप
इस्लामाबाद पे झंडा का फहरा देंगे जब मेजॉरिटी मिल जाएगी तो।
श्रीमान जी मदरसे का जवाब दीजिए।
अखंड भारत बना देंगे, पाकिस्तान
आप साध्वी प्रज्ञा सिंह
इनकी पूरी
बांग्लादेश को भारत में मिला देंगे।
ठाकरे के बारे में बताइए,
कौम और विचारधारा
नहीं, ये
आप गोडसे जी के
आतंकी है।
इनको अभी तक मेजॉरिटी नहीं मिली,
बारे में बताइए, आप उनके
जहां पर
8
बारे में काहे नहीं बता
मिलेंगे वहां
साल 9 साल हो
रहे हो?
पर दंगा
गए, अभी तक मेजॉरिटी के रोना रो
आप यहाँ
और
रहे
बताइए, मदरसे के बारे में बताइए,
आतंकवाद ही करेंगे।
और आज तक
अच्छा,
कौन सा
इनका कोई गारंटी
मतलब मान के चले
मदरसा?
नहीं।
अरे जनाब जनाब
जनवरी में बड़ा होगा।
कभी
किसान बिल लेके आते
डॉक्टर
जेंटलमैन
जनाब जनाब
संजय सिंह,
थे, ये
डिस्कशन
जनाब
किसानों के हितैषी
कभी
जनाब
अरे भाई बाकी
थे,
संजय सिंह जी,
लोगों की आवाज बंद करिए अभी।
किसान।
कभी कभी
डॉक्टर संजय सिंह, मान के ये चले कि जनवरी में कुछ बड़ा होगा
बिल्कुल दिसंबर में जब राज्यसभा में मेजॉरिटी आएगी, आपको गारंटी देता हूं 28 विधेयक तैयार है, जिसमें से यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान नागरिक संहिता ऐसा विधेयक है कि ये मदरसा, मुल्ला, मौलवी, उलेमा सब घर पे जाएंगे, देशद्रोह करने के काबिल कोई नहीं रहेगा।
जी।
जिस शिक्षा पद्धति में राष्ट्र सर्वप्रथम सिखाया जाएगा, कंप्यूटर, युवाओं को रोजगार मिलेगा, वही शिक्षा पद्धति रहेगी। और इसके साथ में यह भी ध्यान में रखिए, जिस तरीके से सरकार मुसलमानों के कुरान के शिक्षण के लिए एड देती है, उसी तरीके से सरकार को वेद, वेदांत, सांख्यिकी शास्त्र, उपनिषद, पुराण सिखाने के लिए भी एड देनी पड़ेगी।
जी
यह एक तरफा प्यार नहीं चलेगा।
ठीक बात
सबका साथ सबका विकास अगर करना है तो 110 करोड़ हिंदुओं का भी अधिकार है।
जी। एक छोटी सी, ठीक संजय भाई, छोटी सी टिप्पणी जी। संजय भाई आप पितृ संगठन है, लेकिन एग्जीक्यूटिव सीट पर भाजपा है सरकार में, तो कृष्णमोहन जी से पूछ रहे, कृष्णमोहन जी संघ कह रहा है दिसंबर तक की प्रतीक्षा है, जनवरी में सूर्य उत्तरायण होगा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, बाकी उनने बता ही दिया क्या क्या हो जाएगा। आपका कोई हिम्मत बंध रही है, ऐसा तो नहीं कि डिप्रेशन आ रहा है कि क्या बवाल संघ ने लगा दिया है?
अमिताभ भाई <laughs> नहीं अमिताभ भाई, ऐसी बात नहीं है। देखिए डॉक्टर संजय सिंह जी वह बौद्धिक व्यक्ति है, समाज में कार्य करने वाले व्यक्ति और रात दिन समाज में कार्य करते हैं। उनकी अपने मस्तिष्क की परिकल्पना है और ऐसी परिकल्पना यदि देश के हर व्यक्ति में आनी चाहिए कि इस देश में यदि सारे लोग एक संविधान से गवर्न होते हैं तो कोई शेष और कोई विशेष क्यों। परंतु जहां तक ये कानून लाने की बात है, केंद्र सरकार इस पर विचार करेगी और जो हमारे उच्च पदस्थ देश के प्रधानमंत्री है, देश के राष्ट्रपति है, जो एक प्रक्रिया है उसके तहत तो लाएंगे तो मुझे लगता है इस देश उसका स्वागत करेगा। और बाकी संजय सिंह के विचारों का स्वागत होना चाहिए, क्योंकि ये देश संविधान से चलता है, किसी को विशेष और किसी को शेष रख के नहीं चलाया जा सकता।
जी ठीक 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 बात। फजील अहमद साहब, संजय सिंह जी ने कहा कि अच्छा चूंकि वो संघ के व्यक्ति हैं इसलिए, और संघ का, अरे अरे यार मैंने सवाल नहीं पूछा, आप चिल्लाने लगे, अभी रुकिए,
अरे सर, संघ को भारत के मुसलमानों से इतनी नफरत क्यों है बताएंगे वो? ये क्या क्या बिगाड़ा है मुसलमानों ने संघ का?
अरे भाई रुक, अभी रुकिए, अभी फजील अहमद की आवाज रोकिए, नहीं ऐसे बहस नहीं करता मैं, लगातार नहीं बोलिए, मेरा प्रश्न सुनिए फिर उत्तर दीजिए।
संघ सारा काम ही मुसलमानों के खिलाफ कर रहा है।
मैंने पूछा, वो कह रहे हैं कि दिसंबर के बाद राज्यसभा के अर्थ अंक गणित बदलने के बाद सरकार कॉमन सिविल कोड लेकर आएगी। अब आपकी टिप्पणी फजील अहमद, और इसी बात पर ओसामा साहब आपकी टिप्पणी लूंगा।
हिंदी को नहीं, एक बात बताएं हमको कि हिंदी को भारत की प्रथम भाषा बनाएंगे, पूरे देश को एक भाषा बनाएंगे?
जी जी
जिस देश की भाषा एक नहीं, जिस देश में संस्कृति एक नहीं, जिस देश के अंदर तमाम विचारधारा
जी
सवाल सवाल भूगोल का पूछ रहे हैं और उत्तर इतिहास का दे रहे हैं।
एक नहीं, ये मुख्तलिफ धर्मों का मुख्तलिफ विचारधारा का देश है, उसके बावजूद भी हम संगठित हैं, एक होकर के रहते हैं, यही बात इनको खटकती है।
आपने जो प्रश्न का उत्तर दीजिए ना,
कॉमन सिविल कोड गोवा में क्या करेंगे?
प्रश्न का उत्तर दीजिए साहब,
कोई एक पार्लियामेंट पास करेगी कानून को?
प्रश्न का उत्तर दीजिए।
ले उसे कॉमन सिविल कोड मना कर रहा है इनको, क्यों नहीं लाया आज तक? जब किसान बिल पास हो सकता है, सारे बिल पास हो सकते हैं, तो कॉमन सिविल कोड के लिए किस बात का इंतजार कर रहे हैं? सारा बिल पास किया ना अमिताभ जी, इनके पास
ठीक है
जनवरी में आने वाला।
बहुमत थी तब ना पास सारा बिल पास किए तो कॉमन सिविल कोड क्यों आज तक नहीं रुका है?
ठीक, अभी रुकिए, भाई फजील अहमद साहब को रोकिए, सबको रोकिए, ओनली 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 ओसामा नदवी, सबको रोकिए।
भारत।
ओसामा नदवी, इसी बात पर आपकी टिप्पणी।
सर देखिए, कॉमन सिविल कोड के बारे में जो माननीय संघ विचारक अपनी बात को कह रहे हैं, मैं उस पर एक बात कहना चाहता हूं कि साहब, आप देश जो है वो संविधान से चलेगा, किसी के फरमान से नहीं चलेगा।
जी जी,
और जहां तक कॉमन सिविल कोड की बात है, वो इस देश में लाया नहीं जा सकता, क्योंकि एक देश जो है यहाँ पर सर्वधर्म सम्मान है और यहाँ पर छोटी छोटी जातियां और छोटे छोटे वर्ग और समूह और धर्म के को मानने वाले लोग यहाँ पर रहते हैं। तो कॉमन सिविल कोड पूरे देश के लिए बहुत गैर मुनासिब है, इसलिए उसको नहीं लाया जा सकता। ये खाली प्रोपेगेंडा करके और पैनिक करने के लिए ये बात करते हैं कि ये दुखती हुई रग को छेड़ देते हैं कि हम सिविल कोड लेकर आ रहे हैं, लोग उछल जाते हैं।
ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक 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 है। कृष्णमोहन पांडे, अब आवाज रोकिए, मुझे यार ये बार बार करना पड़ता है, आप लोग अनुशासित नहीं है।
अरे हम।
कृष्णमोहन पांडे, वो कह रहे हैं कि लाया नहीं जा सकता, कोई रोक है लाने पे?
देखिए, शायद अभी हमारे मित्र शायद ये अधिवक्ता हैं, मुझे लगता है कि इनको ठीक ढंग से एक बार संविधान पढ़ने की आवश्यकता है।
जी।